नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी। कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। सबसे पहले कमेंट्स में जाकर जय माता दी जरूर लिखें। मैं जहां पर ये शूट कर रही हूं वहां पर नीम के पेड़ पर बैठकर कौवा काएं काएं कर रहा है। अब तो मैं ये भी नहीं कह सकती कि आज मेरे घर मेहमान आएंगे, क्योंकि ये मेरे घर से बहुत दूर है जगह, क्योंकि खुले मैदान में और मेरे पास से मेट्रो गुजर रही है। ये शूट करना जरूरी था क्योंकि एक ही लोकेशन देख देख कर, ऑफिस में ही मुझे बैठा देख देख कर कहीं ना कहीं आप भी बोर हो जाएंगे। चलिए पहुंच गए हैं दिसंबर के महीने में, जो 2020 का आखिरी महीना है और सब बड़े खुश हैं। ओह थैंक गॉड कि 2020 जा रहा है। लेकिन क्या वाकई में 2020 जाते जाते 2021 जो आएगा वो सब कुछ ऐसा कुछ लेकर आएगा कि 2020 की छाव हम पर नहीं लगेगी? ऐसा नहीं है। मैं आपको एक बात बताऊं, हम तो वो इंसान हैं, मानव हैं जो प्रेजेंट से ज्यादा पास्ट में रहते हैं। बहुत से लोगों ने अपने परिवार के कुछ सदस्यों को खोया, खास लोगों को खोया, पड़ोसियों को खोया, रिश्तेदारों को खोया। 2020 ने भी अगर हमारे स्वभाव को नहीं बदला, अगर कुदरत के करीब हमें नहीं लाए और अपने नेचर के अंदर हमने कुछ चेंजेस नहीं करे, तो यकीनन अब इस जन्म में हम बदलने वाले नहीं हैं। मेरे अंदर 2020 में बहुत चेंजेस आए। जैसे आ, पहले मेरा दोस्त कोई नाराज होता था ना, तो आ, क्योंकि शेड्यूल ऐसा है, लाइफ ऐसी है आ, कि बिजी रहने की वजह से अपने दोस्तों को मैं बहुत टाइम नहीं दे पाती, तो मैं दोस्ती को बड़ी अहमियत देती हूँ कि चलो इसे मना लें। अब मेरे अंदर ये चेंज खराब है कि अच्छा है मुझे नहीं पता है, लेकिन मैंने आज इससे बड़ी खुश हूँ। बार बार दोस्तों को अगर मनाना पड़े, बार बार दोस्तों को अगर समझाना पड़े, बार बार दोस्तों को सही होने का अगर मापदंड देना पड़े, तो ऐसी दोस्ती किसी काम की नहीं है। मैंने आपको 2020 की जब जनवरी की शूटिंग्स की थी तब आपको शुरू में एक बार कहा था कि मैंने प्रण लिया है कि इस बार किसी को अगर छोड़ूंगी तो पलट कर नहीं देखूंगी। तो मेरे कुछ दोस्त मेरी लिस्ट से इस बार डिलीट हो गए और मैं बहुत खुश हूं कि वो डिलीट हो गए, क्योंकि ऐसे दोस्तों का करना ही क्या है जो आपके लिए एक सरदर्द बन जाए और उन्हें बोलना पड़े नहीं यार नहीं आ पाई, टाइम नहीं था, ये नहीं था। देखिए, जो जिम्मेदारी मैं निभा रही हूँ ना आपके साथ एक यूट्यूब परिवार को चलाने की, वो एक छोटी मोटी जिम्मेदारी नहीं है। बहुत काम करना पड़ता है, बड़ा अपडेट रहना पड़ता है। यकीनन कई बार तो मैं अपनी फैमिली को भी टाइम नहीं दे पाती। मैं बड़ा रिलैक्स हूँ। मुझे नहीं पता लोगों के लिए 2020 कैसा गया, मेरे लिए 2020 बहुत अच्छा गया, क्योंकि मैंने आपसे पहले भी कहा, पहली सोच मैं पॉजिटिव सोचती हूँ, दूसरा मैं ये सोचती हूँ कि दिसंबर का महीना आ गया, 22 मार्च से ये ड्रामा शुरू हुआ था लॉकडाउन का और ये तकलीफों का और कष्टों का।
और अभी तक मैं अपने परिवार के साथ यानी आपके साथ सुरक्षित हूं और जिंदा हूं, तो इससे बेहतर और क्या बात हो सकती है। मैं नेगेटिव देखने की जगह पर हर चीज में पॉजिटिव ढूंढती हूं एंड आई फील रिलैक्स। अब फालतू के फोन कॉल्स नहीं है। लाइफ में कुछ ऐसा माहौल है कि देव को बहुत टाइम दे पाती हूँ, देव के साथ ज्यादा करीब आ पाती हूँ, पर देव मुझसे इतने एस्ट्रोलॉजी के क्वेश्चंस पूछता है जितने तो आप भी नहीं पूछते, और मेरे पास उसके किसी भी सवालों के जवाब नहीं होते। जैसे उसने मुझसे पूछा, माँ जब दिवाली हम मनाते हैं तो भगवान हमारे साथ दिवाली क्यों नहीं मनाते, ये देव दिवाली अलग क्यों होती है? उस पर जो मैंने फाइव मिनट स्टोरीज पर जाकर कहानी बताई, उसे वो कहानी भी बताई कि इस दिन शिव के पूजा की जाती है, शिव के लिए स्पेशल दिवाली मनाई जाती है, शिव के विजय पर कि उन्होंने तीन राक्षस भाइयों को मारा था तो हम उनकी पूजा करते हैं इसलिए देव दिवाली मनाई जाती है। लेकिन उसको किसी भी सवाल के जवाब से सेटिस्फेक्शन नहीं मिला और अंत में मैंने उससे कहा मुझे माफ कर दे, मेरे पास तेरे किसी सवाल का जवाब नहीं है। खैर ये तो मजाक की बात है। आज मैं आपसे बात कर रही हूँ दिसंबर के महीने सात दिसंबर की। क्या है सात दिसंबर को ऐसा जिसके लिए हमें वीडियो बनानी पड़ रही है? बेहद खास है। खास इसलिए भी है क्योंकि इस दिन काल भैरव अष्टमी है, लेकिन काल भैरव अष्टमी के साथ साथ ये महीने का, साल का आखिरी महीना है। और काल भैरव अष्टमी, काल भैरव की हम पूजा, काल से ही आपको पता लग रहा होगा, कहते हैं तेरा काल आ गया, तेरा समय आ गया, अब तू मरने वाला है, तेरी अकाल मृत्यु होने वाली है। जब आपको अकाल मृत्यु का डर हो, अनजान दुश्मनों का डर हो, भय हो, खौफ हो, परेशानी हो, तब आपको भैरव बाबा की पूजा करनी चाहिए। तो क्या आप भी भैरव बाबा की पूजा करते हैं? हमारे यहाँ तो नॉर्मली कहा जाता है कि जब वैष्णो देवी जाते हैं तो माँ के दर्शन करके हमें भैरव बाबा के दर्शन करने चाहिए, लेकिन ऐसे हम अलग से तो कोई भैरव बाबा की पूजा नहीं करते। लेकिन कई एस्ट्रोलॉजर्स जिनके ऊपर शनि की दशाएं चल रही हों, ऐसे जातकों को, खासकर मकर और कुंभ राशि के जातकों को ऐसा कहते हैं कि आपको काल भैरव की पूजा करनी चाहिए, आपको काल भैरव के मंदिर जाना चाहिए। तो क्या है ये सारा माजरा और क्या समझना चाहते हैं आप? क्या सात दिसंबर को ऐसे अचूक उपाय आप कर सकते हैं जिससे आपके दुश्मनों की लिस्ट कम हो, जिससे आपको काल मृत्यु का डर ना हो, जिससे दिसंबर के इस जाते जाते 2020 के महीने में मैं कुछ ऐसा कर लूं कि जो आने वाला जनवरी 2021 है वो मेरे लिए बहुत अच्छा और बढ़िया रहे। मान लीजिए मैंने किसी का दिल भी दुखा दिया, मान लीजिए मैंने किसी का बुरा भी कर दिया, मान लीजिए कुछ अनअंडरस्टैंडिंग हो गई है और अब मैं अपने पापों की क्षमा चाहता हूं, इंसान है, इंसानों से गलतियां हो जाती हैं, तो मैं क्या करूं सात दिसंबर को? जानते हैं इसके बारे में। बहुत मस्त रहने वाली है ये वीडियो। इस वीडियो को टिल एंड तक जरूर देखिए क्योंकि मैं घरेलू चमत्कारी उपाय बताऊंगी। मैं इसमें आपको बताऊंगी कि अगर आप भैरव बाबा के मंदिर भी नहीं जा पा रहे तो आप क्या कर सकते हैं। सबसे पहले समझिए, सात दिसंबर को काल भैरव अष्टमी है। इसे काला अष्टमी भी कहा जाता है, इसे काल भैरव अष्टमी के नाम से भी जाना जाता है। ऐसा भी कहा जाता है कि इस दिन भैरव बाबा का जन्मदिन है। प्रातःकाल जल्दी उठिए, नहाइए धोइए, माँ दुर्गा के तो अष्टमी का दिन है, आप दर्शन जरूर कर लीजिए।
व्रत रखिए, बेहद उत्तम रहेगा आपके लिए। पूरे दिन व्रत रखें, व्रत रखने का संकल्प लें तो आपके लिए और भी बढ़िया और बेहतर रहेगा। भैरव मंदिर जाना इस दिन बिल्कुल ना भूलें, लेकिन लॉकडाउन की वजह से कई राज्यों में मंदिर बंद है या कई लोगों के घर के आसपास भी भैरव बाबा का मंदिर नहीं है, क्या करें? तो मैंने वीडियो के अंत में कुछ ऐसी चीजें बताई हैं जिसे आप ध्यान से समझें तो आपको मंदिर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले भैरव बाबा का जो वाहन है जिसपे वो बैठकर चलते हैं, दर्र से बैठे और चल दिए, तो वो है कुत्ता। तो आपको कुत्ते की सेवा करने से काल भैरव मंदिर जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो बहुत ही उत्तम दिन है कि काले कुत्ते की सेवा करें या दो रंग वाले कुत्ते की सेवा करें तो बहुत अच्छा है। इससे आपकी अकाल मृत्यु टलती है, कष्ट तकलीफें दूर होती हैं, नेगेटिव एनर्जी दूर होती है। सबसे बड़ी बात, इस दिन आप अपने और अपने पूरे परिवार की नजर जरूर उतारें। काल भैरव अष्टमी को साल भर की अष्टमियों में बहुत बड़ी अष्टमी माना जाता है। अब माता रानी का चमत्कार तो माता रानी माने। देखिए, भैरव की पूजा, भैरव बाबा को नाराज होकर वरदान दिया कि मेरी पूजा के बाद जो तेरी पूजा नहीं करेगा उसे वरदान नहीं मिलेगा, मेरे दर्शन के बाद जो तेरे दर्शन नहीं करेगा उसको मेरी यात्रा सफल नहीं होगी, और उनका जन्म भी अष्टमी पर ही करवा दिया। माता रानी जब मेहर करती है ना, वो किस पर कब क्या करती है, लेकिन देर नहीं करती। क्या काल भैरव को शिव का रूप माना जाता है। 7 दिसंबर को सबसे अच्छी बात यह है कि इस दिन सोमवार का दिन है। सोमवार किसका दिन होता है? सोमवार शिव का दिन होता है। अब काल भैरव को शिव का ही रूप माना जाता है और वो दिन अगर सोमवार का दिन हो और साल की आखिरी अष्टमियों में से एक अष्टमी हो तो बेहद खास है। हालांकि इसके बाद एक अष्टमी और आएगी, लेकिन खास और विशेष और बड़ी अष्टमी हो, साल के आखिरी महीनों में हो और काल का ही डर बैठा हुआ हो, 2020 को अगर काल का ही साल कहा जाए तो बुरा नहीं होगा। डर और मृत्यु का भय चारों तरफ दिख रहा हो, कोरोना का एक डर सा चारों तरफ फैला हुआ है, इसमें अगर आपको संतुष्टि और आराम चाहिए, इन तकलीफों से बाहर निकलना है तो इस दिन को अपने हाथ से जाने ना दें। एक रोटी लें, उसे अपने हाथों से बनाएं, अपनी ये दो उंगलियां लें, इन दोनों उंगलियों को सरसों के तेल में डाल दें। सरसों के तेल में जब ये उंगलियां डूब जाएं तो उस रोटी के ऊपर एक लाइन बना दें। उस लाइन को बनाकर उस रोटी को ले जाकर किसी भी दो रंग वाले कुत्ते को इस दिन जरूर खिलाएं। अगर कुत्ता रोटी खा लेता है तो आपके ऊपर काल का कोई भी डर और भय नहीं है, लेकिन अगर कुत्ता रोटी नहीं खाता, सिर्फ सूंघता है, तो आप ये समझ लीजिए तो भी आपको काल का कोई डर नहीं है। लगातार इस उपाय को 40 दिन तक कीजिए। करना कब से है? 7 दिसंबर से। इससे होगा क्या? नजर दोष खत्म होगा, पितृदोष खत्म होगा, इससे आपकी मृत्यु का भय, काल मृत्यु का भय जो बना हुआ है वो खत्म होगा, और गुप्त दुश्मन जो आपका बुरा चाहते हैं और पीछे से आप पर छुपकर वार करते हैं, उनका वार खत्म होगा। यानी कि एक छोटी सी चमत्कारी रोटी और दो उंगली सरसों का तेल आपका जीवन बदल सकता है।
अब आपको करना क्या है, इस दिन सुबह उड़द की दाल के पकौड़े बना लीजिए, दही भल्ले बना लीजिए और वो बनाकर सुबह सुबह घर से बाहर निकल जाइए। ये महिलाएं भी कर सकती हैं, पुरुष भी कर सकते हैं। महिलाएं बनाकर पति को दे सकती हैं कि जाओ मैं कहाँ सुबह सुबह जाऊंगी, तुम ये कर लो। 7 दिसंबर की सुबह सुबह आप उठे और इन सबको लेकर चले गए। रास्ते में जो पहला कुत्ता आपको दिखाई दे, आपको ये सारे के सारे पकौड़े जो आप बनाएं या दही भल्ले आप जो बनाएं उसे खिला दीजिए। हो सकता है कि कुत्ता इसे ना खाए, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि कुत्ता इसे खा ले, लेकिन आपने कुत्ते के सामने रखे, उसने खाए नहीं खाए, आप वापस मुड़िए और चल दीजिए, लेकिन मुड़कर कुत्ते को दोबारा मत देखिएगा। ये साल भर का मात्र एक उपाय है जिसे जरूर करें। अब आपके घर के आसपास अगर काल भैरव बाबा का मंदिर है तो रोली, मोली, कपूर, अगरबत्ती, लौंग, इलायची, जलेबी, रोट और नारियल लेकर भैरव बाबा के मंदिर पहुंच जाइए। शराब की बोतल लेकर जाइए, आपको पता ही है कि उन्हें शराब मदिरा चढ़ाई जाती है। सब कुछ उनको अर्पण कीजिए और सभी कुछ मंदिर के बाहर बांट दीजिए, कुछ भी घर में लेकर ना आए। लेकिन महिलाओं से भी कहूंगी कि ये उपाय अपने पतिदेव को करने दें। लेकिन लोग क्या समझते हैं कि भैरव बाबा पर शराब चढ़ाने के बाद अरे भैरव का प्रसाद है, घर लाओ और उसे जरूर पियो। प्रसाद को बांटा जाता है, घर लाकर रखा नहीं जाता। जैसे बाकी सारे प्रसाद का आप करते हैं वैसा करें। अगर आपके घर के आसपास कहीं पर भी काल भैरव बाबा का मंदिर नहीं है तो आप ये सब कुछ रोली, मोली, कपूर, लौंग, इलायची, अगरबत्ती और जलेबी और रोट। अब आप कहेंगे रोट क्या होता है? एक मोटी रोटी होती है जिसमें कोई लोग गुड़ भरकर बनाते हैं तो कई लोग इसके अंदर चीनी भर के बनाते हैं, मीठी रोटी कहते हैं। कहते हैं भैरव बाबा को ये रोटी बहुत पसंद है। ये रोटी आप इस दिन कुत्ते को जरूर खिलाएं। घर के आसपास जितने कुत्ते हैं उन्हें जरूर खिलाएं तो बेहद उत्तम और बढ़िया रहता है। अगर मंदिर के आसपास आप ना जा पाएं, जैसे कि मैं दिल्ली की निवासी हूँ, मैं दिल्ली में रहती हूँ, तो हमारे यहाँ पर पुराना किला पर भैरव बाबा का मंदिर है। वहाँ दो तरह के भैरव बाबा हैं। एक भैरव बाबा है वहां पर जो दूधिया भैरव बाबा हैं, जिन पर दूध अर्पण होता है। कहते हैं जब पांडव अज्ञातवास के लिए छुपकर रह रहे थे तो भैरव बाबा ने आ, जो है पांडवों को अपने यहाँ रहने की जगह दी थी। और भैरव बाबा एक बाल रूप में है, छोटे रूप में है दूधिया भैरव बाबा। तो कुंती ने उन्हें अपना दूध एक मिट्टी के बर्तन में निकालकर पिलाया था कि आज से मेरे पांडवों की तरह तुम भी मेरे बेटे हो। तब से ही काल भैरव बाबा के बिल्कुल पास में ही दूधिया बाबा की पूजा की जाती है और इस दिन इन्हें दूध अर्पण किया जा सकता है। अगर आप दिल्ली के निवासी हैं तो जरूर मंदिर जाएं और दूध अर्पण करें, नहीं तो आज के दिन काल भैरव पर तो शराब अर्पण की ही जाती है और आप शराब अर्पण जरूर करें, नहीं तो रोली, मोली, कपूर, अगरबत्ती, लौंग, इलायची ये सब चीजें अर्पण करें। आज के दिन काली दाल की खिचड़ी, वो जो दाल मखनी होती है ना, उसकी खिचड़ी बनाकर मजदूरों के अंदर भंडारा करना बेहद उत्तम कहा जाता है। ऐसा करने से आपका शनि भी ठीक होता है, भैरव बाबा के बारे में आपको एक बात बताऊं कि इनकी ना <laughs> वैसे नॉर्मली कोई पूजा नहीं करता है, ज्यादा लोग नहीं करते हैं। अगर किसी ने किसी को शनि का प्रकोप दिखा दिया या कोर्ट कचहरी के केस दिखा दिए तो इंसान, पंडित कहते हैं जाओ क्या काल भैरव पर जाकर दिया जलाओ, तो लोग सरसों के तेल का दिया जलाते हैं और इनके मंदिर चले जाते हैं। लेकिन अगर भैरव बाबा की पूजा की जाए तो भैरव बाबा बड़ी जल्दी प्रसन्न होते हैं। इनके बारे में एक बात और बता दूं मैं आपको, इनकी आप पूरी जिंदगी पूजा मत करो, लेकिन केवल एक बार भी पूजा कर लो तो तुरंत पसंद, प्रसन्न होकर आपके जीवन के बड़े-बड़े कष्ट और तकलीफों को यूं चुटकी बजाकर एक ही घंटे में खत्म करने वाले हैं। अगर आज तक आपने अपनी जिंदगी में काल भैरव बाबा की पूजा नहीं करी या बच्चों को नहीं बताया या मजदूरों को काली दाल की खिचड़ी बनाकर नहीं खिलाई तो जरूर करें, कुत्तों की सेवा जरूर करें, इससे आपका केतु भी अच्छा होता है और काल भैरव बाबा की कष्ट और तकलीफें भी जो वो आपको देने वाले हैं, सडन आपकी जिंदगी में अरे काल आ गया उसके घर पे तो सब बर्बाद हो गया, उसका दिवालिया निकल गया, ऐसा कुछ भी अगर आपके साथ हुआ है तो आपको काल भैरव बाबा की पूजा जरूर करनी चाहिए। और 7 दिसंबर को काल भैरव अष्टमी है, काला अष्टमी के नाम से भी इसे जाना जाता है। इतना बड़ा दिन हम अपने हाथ से भला क्यों जाने दें और क्यों ना ये उपाय और ये रेमेडीज हम करें। तो बहुत अच्छा दिन है 2020 की जाते जाते महीने के अंदर इतना बढ़िया खास दिन, इनकी पूजा जरूर करें। लेकिन भैरव बाबा को जब शिव का रूप कहा जाता है और 7 दिसंबर को जब सोमवार का दिन है तो हम शिव की पूजा कैसे ना करें। शिव की भी विशेष पूजा, आराधना, अर्चना कीजिए, शिव की विशेष कृपा हो। शिव पर आज कच्चे दूध में काले तिल मिलाकर अर्पण करना बहुत उत्तम रहता है। ऐसा करने से आपके कष्ट और तकलीफें दूर होते हैं। मैं इंस्टा पर पौने सात बजे से पहले एक वीडियो डालती हूँ रील पर। अगर अभी तक आपने मेरे को इंस्टा पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टा पर मुझे जरूर फॉलो करें। प्लस 5 मिनट स्टोरीज पर काल भैरव की कहानी जरूर सुने। इसके साथ साथ फेसबुक पेज पर मैं अलग-अलग खास उपाय आपको बता रही हूँ, तो मुझे फेसबुक पर भी फॉलो जरूर करें। अपना और अपनों का खासा ध्यान रखना, काल आपको छू ना पाए ऐसी मैं दिल से कामना करती हूँ। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, अपने परिवार से एक ही बात कहूंगी, अपना विशेष ध्यान रखिएगा और मूंगफली और गाजर का हलवा जरूर खाइएगा। जय माता दी। जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से छुटकारा, नहीं मिल रही मनचाही नौकरी, टूट गया है विश्वास, सांस से आपकी बिल्कुल नहीं बनती और खत्म हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है। टैरो के 78 कार्ड खोलेंगे भविष्य का राज। सरकारी नौकरी से हैं आप कोसों दूर, कुंडली जगाएगी कुंडली जागरण, कुंडली बताएगी आपका भविष्य। ऊपर से ये जादुई हवाएं, ऊपरी हवाएं, जादू टोना तंत्र विद्याएं, पति पत्नी और वो करना होगा खुद पर विश्वास। दीजिए मुझे भी एक मौका, अपनी कुंडली दिखाइए, टैरो कराइए, लेकिन अपनी जिंदगी को जल्द बदलवाइए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप मुझसे बात कीजिए, फोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी जिंदगी के अंदर आएगा जबरदस्त बदलाव।